हेलो बच्चों, स्वागत है आपका L B S T I phase three के यूट्यूब चैनल पे। लास्ट क्लास में हमने डेटा टैब को कवर किया था। I hope data tab के अंदर फोरकास्ट और आउटलाइन ऑप्शन को कवर किया था। I hope आपको लास्ट क्लास समझ आई होगी। आज की क्लास में हम रिव्यू टैब के बारे में कवर करेंगे। अब देखो, रिव्यू टैब के अंदर सबसे पहले आपको यहाँ पे A B C spelling and grammar का ऑप्शन मिल जाएगा। अब देखो, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि आपने जो ये डेटा बनाया है इसमें कोई मिस्टेक तो नहीं है। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके पास एक मैसेज आएगा, स्पेल चेक कंप्लीट, मतलब कोई भी एरर यहाँ पे कोई भी मिस्टेक नहीं है, तो सारी स्पेलिंग्स यहाँ पे ठीक है। तो इस तरीके से आप ए बी सी स्पेलिंग्स का यूज कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे Thesaurus का मिलेगा। Thesaurus का यूज क्या है, जैसे कि मैंने यहाँ पे कंप्यूटर लिखा, अब मुझे ये देखना है कंप्यूटर को और किस किस नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे Thesaurus पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे सर्चिंग में आपने Thesaurus में जो भी वर्ड डाल रखा है उससे रिलेटेड वो सारे नेम यहाँ पे आपको डिफाइन करके दे देगा, जैसे कि work station, P C, laptop, notebook, laptop, सारी चीजें। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे वर्कबुक स्टैटिस्टिक्स ऑप्शंस मिलेगा। अब देखो यहाँ पे इसका यूज क्या है, जैसे कि मान लो मुझे काउंट करना है कि मैंने यहाँ पे कितने वर्ड्स लिख रखे हैं और यहाँ पे कितनी शीट्स ले रखी हैं। अगर ये सारी चीजें आपको कैलकुलेट करनी है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखो current sheet, end of sheet, आप एंड की शीट पे कहाँ पे हो, cell with data, table, formula कोई यूज नहीं किया हमने, वर्कबुक में शीट्स कितनी ले रखी हैं, टोटल सिक्सटी शीट्स हैं, और यहाँ पे सेल्स विद डेटा कितने हैं, टेबल, पाइवट टेबल्स का भी यूज कर रखा है, फॉर्मूलाज का यूज कितना किया है, चार्ट्स का यूज कर रखा है, तो वो सारी चीजें यहाँ पे आपको फाइंड आउट करके दे देगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आपको स्मार्ट लुकअप का मिलेगा। अब आपको यहाँ पे करना है क्या, डायरेक्ट किसी फाइल को किसी सॉफ्टवेयर में ओपन करना चाहते हो, जैसे मैंने ये H T M L notes की फाइल है, मैंने इस पर क्लिक किया और ये देखो डायरेक्ट क्या होगा, एम एस वर्ड में ओपन हो जाएगी कुछ इस तरीके से। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे ट्रांसलेट का मिल जाएगा, लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट मिल जाएगा। ट्रांसलेट ऑप्शन का यूज आप Hindi to English, English to Hindi, अगर कोई भी वर्ड ट्रांसलेट करना चाहते हो, कोई सेंटेंस ट्रांसलेट करना चाहते हो तो इसका यूज कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे हमें comments का मिल जाएगा। अगर आपको कोई भी कमेंट लगाना है, जैसे मैंने मोहन पे क्लिक किया और यहाँ पे कमेंट कर दिया, कोई भी कमेंट आप यहाँ पे लगा सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे गुड लिख दिया, then Varun के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पे भी कमेंट कर दिया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, कोई भी यहाँ पे कमेंट यूज कर सकते हो, वर्ड्स पे कमेंट कर सकते हो। यहाँ पे डिलीट, अगर आपको कोई भी कमेंट डिलीट करना है तो यहाँ पे आप डिलीट का यूज करोगे तो देखो यहाँ पे डिलीट कमेंट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन प्रीवियस कमेंट देखना है या नेक्स्ट कमेंट देखना चाहते हो, प्रीवियस कमेंट पे क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पे आप देखो नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे कमेंट्स के अंदर प्रीवियस और नेक्स्ट का आ जाएगा। अगर आपको प्रीवियस और नेक्स्ट कमेंट चेक करना है तो शीट को सिलेक्शन देंगे, प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो प्रीवियस कमेंट आ जाएगा। नेक्स्ट कमेंट पे क्लिक करोगे then okay करोगे तो नेक्स्ट कमेंट पे शो हो जाएगा, यहाँ पे आपका कमेंट शो हो जाएगा। इसके बाद शो हाइड कमेंट, अगर आपके comments हाइड हो रखे हैं तो आप उन्हें शो कैसे कराओगे? सबसे पहले यहाँ पे देखो हमें करना क्या है, यहाँ पे हमारे कमेंट शो हो रखे हैं, शो ऑल comments पे ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इन्हें हाइड कर देते हैं। हमें सिर्फ ये रेड एरो से पता चल रहा है कि हमने कमेंट आउट कर रखा है, comments लगा रखे हैं। तो यहाँ पे आपको शो पे क्लिक करना है, कुछ इस तरीके से आप कमेंट को शो और हाइड यहाँ पे कर सकते हो। आप यहाँ पे शो और हाइड कमेंट को कर सकते हो। तो इस तरीके से क्या कर सकते हो आप रिव्यू टैब के अंदर comments का यूज कर सकते हो। I hope आपको आज की क्लास समझ आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो।